विहार के मुखे मेंटरी नितीश कुमार ने राहत के नाम पर मोदी पर एक बाल फिर चुट के लिई है उत्राखंच की तबाही को लेकर नितीश कुमार ने कहा वो रेम्बो नहीं है मोदी जी सुन लीजिये नितीश कुमार का ये बयान सीधे सीधे आपकी तरफ इशारा कर रहा है अब सुन लीजिये नितीश ने मोदी पर इशारों इशारों में हमला क्यों और कहां बोला रविवार को बीजेपी नेता और बिहार के पुर्व मुख्यमंत्रि सुशील मोदी ने उत्राखंट रास्ती में बिहार के लोगों के अनदेकी को लेकर नितीश पर सवाल उठाये थे पटनावे नितीश जनता दर्वार के बाद जैसे ही मीडिया के सामने आये पत्रगारों ने नितीश ते सीरह सवाल पूछा तो उन्होंने बीजेपी के बहाने मोदी पर चुटकी ली जो कुछ भी संबोथ था सब किया गया है अब उत्राखंड बिहार का हिस्सा नहीं है और दूसरी बात है कि हम भी कोई वो एक पात्र है जिसकी बड़ी चर्चा होती है रेंबो टाइप तो हम है नहीं कि वहाँ कूट जाए और वहाँ से उठा करके लोगों को निकाल दे तो ये महारत मुझे नहीं हासिल है और न मुझमें छपने की कोई भूख है और खबर बनाने की कोई लाजसा राती सुशील मोदी ने कहा था कि उत्तरा खन्मे फसे विहार के लोगों के साथ विहार सरकार का जो रवईया रहा है वो पूरी तरह से एक क्रिमिनल नेगलिजेंस है नितीश ने कहा हम अपना काम कर रहे हैं जिसे जो कहना हो कहता रहे अरे पुराने सहयोगी है वर्सों तक साथ काम करने के बाद अचानक पता नहीं लोग किस मालसिक्ता से ग्रस्ट हो गए जेडियो और बीजीपी का रिष्टा तूटने के बाद से ही दोनों पार्टियों के भी जुबानी जंग का सलसिला जारी है अब नितीश ने इशारों में मोदी को लेकर जो बयान दिया है जाहर है शब्दों के ये तीर अभी रुकने वाले नहीं शिशिर चौबे पटना इंडियनिस